नमस्कार, आप सभी का AGAINST CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे किसी भी शिकायत बाद में यदि आपने राज्य सूचना आयोग में धारा 18 के तहत शिकायत वाद दायर किया है और उसमें आयोग द्वारा सुनवाई में आपको अपना पक्ष रखना हो और आयोग द्वारा यदि साक्ष्यों की सूची मांगी गई हो तो आप लोग किस प्रकार अपने शिकायत बाद में अपना पक्ष रखते हुए प्रतिवेदन देंगे एवं किस प्रकार सूची बनाएँगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे हर तरह के rti से संबंधित जानकारी आप लोगों को आसानी से हो सके तथा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे तथा एक लाइक करेंगे तथा इसे अधिक से अधिक शेयर करेंगे, जिससे हर किसी को इसकी जानकारी आसानी से हो सके। चलिए, मैंने एक बाद में अपनी सुनवाई हेतु अपना पक्ष रखते हुए प्रतिवेदन लिखा है। आप लोग भी अपना पक्ष रखते हुए इस प्रकार सादे कागज़ पर लिख सकते हैं साफ-साफ, या टाइप करा कर भी लिख सकते हैं। सत्यमेव जयते। सेवा में श्रीमान राज्य मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना वन, बेली रोड, पटना, पटना। विषयवाद संख्या इतना के दिनांक इतना को इतना बजे पूर्वाह्न की सुनवाई में अपना पक्ष रखते हुए प्रतिवेदन देने के संबंध में मैं प्रवीण कुमार शर्मा शिकायत करता हूँ। बनाम लोक सूचना पदाधिकारी सह अनुमंडल पदा अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी दिलीप कुमार नवगछिया भागलपुर के विरुद्ध यह शिकायत दायर किया था मैंने। इसी में सुनवाई होगी। आप लोग इसी प्रकार अपने भी वाद में सुनवाई कर अपना प्रतिवेदन दे सकते हैं। महाशय, सो विनय निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि पहला, मैंने प्रपत्र को दिनांक तेरह दस इक्कीस को वांछित सूचना हेतु आवेदन डाक के माध्यम से प्रेषित किया, जिसे लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस उपाध्यक्ष प्रशासन पुलिस उप महानिरीक्षक कार्यालय पूर्वी क्षेत्र भागलपुर का ज्ञापांक इतना दिनांक इतना को स्थानांतरित किया गया, जिसे ज्ञापांक इतना दिनांक इतना से अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी नवगछिया को स्थानांतरित कर समय सीमा के अंदर वांछित सूचनाएँ उपलब्ध कराने का आदेश प्राप्त हुआ। दूसरा, लेकिन अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी नवगछिया द्वारा ससमय वांछित सूचनाएँ नहीं प्रदान की गई। तीसरा, मैंने दिनांक चार तीन दो हज़ार इक्कीस को डीआईजी भागलपुर के समक्ष आवेदन दिया था, जिसमें एसपी नवगछिया को स्वयं समीक्षा करने का आदेश प्राप्त हुआ था। इस संबंध में ही मैंने सूचना की मांग किया था, लेकिन वांछित सूचनाएं अप्राप्त है। चौथा, आयोग में शिकायत वाद दायर करने के बाद मुझे ज्ञापांक कितना दिनांक कितना के द्वारा ज्ञापांक कितना दिनांक कितना अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी कार्यालय का प्रतिवेदन दिया गया, जबकि मैंने प्रपत्र को द्वारा एसपी नवगछिया द्वारा किए गए समीक्षा रिपोर्ट एवं अन्य बिंदुओं पर सूचनाएं की मांग किया था। ऐसी स्थिति में दोषियों पर धारा बीस एक बीस दो के तहत कार्रवाई कर उन्नीस आठ बी के तहत क्षतिपूर्ति भी दिलाने की कृपा की जाए। अपना हस्ताक्षर कर देंगे, दिनांक देखेंगे। इस प्रकार आपका जो भी ज्ञापांक दिनांक से अगर कोई सूचना दी गई हो वह गलत हो तो आप इसका वर्णन कर सकते हैं, या सूचना अप्राप्त है तो उसका भी वर्णन आप लोग स्पष्ट इसी प्रकार पॉइंट टू पॉइंट करेंगे। अब इसकी सूची किस प्रकार तैयार करेंगे यह भी ध्यान रखेंगे, लिखेंगे। सेवा में श्रीमान राज्य मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना भवन, बेली रोड, पटना पटना, अपना अपना राज्य सूचना आयोग का पता लिखेंगे। विषयवाद संख्या इतना, दिनांक इतना को पूर्वाह्न इतना बजे की सुनवाई में शिकायत को प्रमाणित करने के लिए साक्ष्य एवं साक्ष्यों की सूची समर्पित करने के संबंध में। महाशय, उपर्युक्त वाद में साक्ष्यों की सूची निम्नलिखित है। क्रम संख्या एक, आदेश की प्रति जो भी हो, जितने पेज की हो लगाएंगे, या स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन का आदेश का जो प्रति था वह लगाया जिसमें साक्ष्यों की मांग की गई, अभियुक्ति चार में लिखेंगे। दूसरा प्रपत्र को एक पेज का वांछित सूचनाएं हेतु जो मांगा गया था प्रपत्र को उसे लिखेंगे। ससमय सूचनाएं नहीं दी गई। तीसरा, डाक एवं शुल्क की प्रति जो भेजे होंगे आप उसकी भी प्रति लगाएंगे उसी प्रकार। चौथा, यदि कोई आपको पत्रांक दिनांक से कोई सूचना दी गई हो तो उसके बारे में भी लिख सकते हैं। मुझे पुलिस अधीक्षक नवगछिया का आदेश हुआ था जिसमें अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी नवगछिया द्वारा ससमय पालन नहीं किया गया उनके आदेश का, उसकी अभिव्यक्ति में लिखा गया है। पांचवा, ज्ञापांक कितना दिनांक कितना से पुलिस अधीक्षक नवगछिया द्वारा उपलब्ध कराया गया कुछ सूचना जिसे पुलिस अधीक्षक नवगछिया का समीक्षा रिपोर्ट नहीं है, वह अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी की शिकायत पर उन्हीं की शिकायत पर किए गए अनुमंडल पुलिस द्वारा जवाब की प्रति भेज दी गई, जबकि मैंने एसपी नवगछिया द्वारा स्वयं समीक्षा की रिपोर्ट मांगी थी। दिनांक इतना को दिए गए डीआईजी साहब को आवेदन की प्रति। जो भी आपको कहना हो इस प्रकार पॉइंट टू पॉइंट सूची बना लेंगे और एक सूची आयोग के समक्ष सुनवाई से पहले शीघ्र प्रेषित कर देंगे, जिससे सुनवाई के दिन आपका आवेदन, आपका प्रतिवेदन अभिलेख में संलग्न रहे और आसानी से आप सुनवाई कर सकें। जय हिंद।